Hello students, I am Sadhana Kaushik from ps academy. Today I will teach you class 5th subject science chapter 2 health and hygiene. इसमें देखिए आपको आज पढ़ना है our food, different food groups, third है exercise and rest, disease, spread of disease and prevention of communicable diseases. तो चलिए स्टार्ट करते हैं। इसमें देखिए ये नीचे picture, look at the picture given below, ये नीचे दे रखी हैं, ये कौन-कौन सी एक्टिविटी हैं, ये आपको सेल्फ राइट डाउन करनी है। नेक्स्ट है we must keep our selves healthy and clean. हमें अपने आप को हेल्दी एंड क्लीन रखना चाहिए। Let us more learn more about how to stay healthy. A good living is possible only when we live a healthy life. एक अच्छा जीवन सभी सम-, तभी संभव होता है जब हम स्वस्थ रहें। A healthy life is possible when we remain physically fit and free of any disease. To remain healthy we must eat nutritious food, stay active and follow the rules of cleanness. एक स्वस्थ जीवन अगर हमारे पास है तो हम एक बहुत अच्छी लाइफ को आसानी से जी सकते हैं। उसके लिए हमें फिज़िकली फिट भी रहना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है और फ्री रहें हम डिसीज़ से, वो भी ज़रूरी है। तो स्वस्थ रहने के लिए हमें पौष्टिक भोजन बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है, जिससे वो और स्टे एक्टिव और सक्रिय रहना चाहिए। तो ये बहुत सारे रूल्स हैं जो हमें हेल्दी बनाते हैं। नेक्स्ट है अवर फूड, हमारा भोजन। The food we eat throughout the day makes up our diet. Our food contains nutrients like carbohydrate, proteins, fat, vitamins and minerals. The amount of a type of nutrients varies from food to food. We also need water and roughage in our diet. दिन भर में हम जो भोजन करते हैं वह हमारा क्या होता है, आहार बनता है उससे हम, और हमारे जो भोजन होता है उसमें क्या-क्या शामिल होते हैं न्यूट्रिएंट्स, लाइक देखिए कार्बोहाइड्रेट होते हैं, प्रोटीन्स होते हैं। ज़रूरी नहीं है ये सारे हों, कुछ होते हैं कुछ नहीं होते, इसीलिए हमको बहुत सारी डिसीज़ हो जाती हैं क्योंकि इन न्यूट्रिएंट्स की मात्रा जो हमारे शरीर में कभी ज़्यादा हो जाती है और कभी कम होती है, बैलेंस नहीं रह पाती है, इसीलिए हम डिसीज़ से फ्री नहीं रह पाते हैं। तो हमें अपने भोजन में हमेशा बैलेंस डाइट का ही उपयोग करना चाहिए। तो इसमें देखिए हमारे बैलेंस डाइट में सारे ये पोषक तत्व होने चाहिए, carbohydrate, proteins, fats, vitamins and minerals. The amount of a type of nutrients varies from food to food. We also need water and roughage in our diet. और इनमें वाटर और रफेज भी इंक्लूड होते हैं। नेक्स्ट है how much do you need to eat. हमें किस तरीके के भोजन की आवश्यकता होती है। देखो इसमें है, इसमें देखिए children who are more active need more food. Children बहुत ही एक्टिव, जो बहुत ही एक्टिव होते हैं उनको बहुत अधिक भोजन की आवश्यकता होती है। और पीपल who do heavy, जो हैवी वर्क कर रहे हैं उनको भोजन की आवश्यकता होती है, है ना। किसकी अपेक्षा? जो हल्का वर्क करते हैं उसकी अपेक्षा। टॉल एंड हैवी पीपल को भी अधिक भोजन की आवश्यकता होती है, है ना। एंड आगे है ये as people grow older older and becomes less and less active. Less active इसमें देखिए जो ये होते हैं ना बूढ़े, जितने भी बूढ़े होते हैं वो धीरे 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 और कम और कम सक्रिय होते चले जाते हैं, एक्टिव नहीं रह पाते हैं। मतलब उनके शरीर से एनर्जी जो है धीरे धीरे कम होती चली जाती है, तो उनको उनको भोजन की बहुत ही कम आवश्यकता होती है, एक्टिवनेस नहीं रहती है उनके शरीर में, तो उनको भोजन की आवश्यकता कम होती है। All types of food do not contain all the nutrients in the same proportion. सभी जितने भी फूड होते हैं हमारे भोज, अभी मैंने आपको बताया कि हमारे भोजन में समान अनुपात नहीं रह पाता है। तो some foods are rich in carbohydrate, किसी में कार्बोहाइड्रेट ज़्यादा होता है, while some others are rich in proteins ज़्यादा होता है, किसी में फैट ज़्यादा होता है। Too much और too little of one kind of food is not good for our body. तो जो हमारे भोजन हमारे शरीर के लिए अच्छा नहीं होता है। तो we must include all the nutrients, इसीलिए हमें सारे पोषण तत्व अपने भोजन में इंक्लूड करने चाहिए in our food to stay healthy, जो हमें हेल्दी बना बनाए। A diet that include all the nutrients in their right proportion is called a balanced diet. तो इसी तरीके से सारे जब न्यूट्रिएंट्स समान मात्रा में हमारे भोजन में शामिल होंगे तो उसको कहते हैं बैलेंस डाइट। क्लियर। नेक्स्ट है, देखिए इसमें देखिए पिरामिड भी है, ये आप देख सकते हैं आसानी से। ये देखिए ये पूरा पिरामिड है, ये आप देखेंगे इसमें आपको पूरा बैलेंस डाइट है। इस तरीके से हमें भोजन लेना चाहिए। क्लियर। तो नेक्स्ट है हमारा द फूड पिरामिड. देखिए आपको मैंने बताया ना अभी, ये अब इसमें देखिए ये एक्टिविटी है, ये नीचे आपके ये स्टोर है और इस स्टोर में भोजन है, फूड है। तो ये किस किस टाइप का भोजन है ये दे रखा है, तो इसे आप सेल्फ कर सकते हो, you can self it. तो चलिए नेक्स्ट है हमारा इसमें देखिए ब्रेकफास्ट है, लंच है, डिनर, तो ये आपको सेल्फ लिखना है। ब्रेकफास्ट आप क्या लेते हैं, लंच क्या करते हैं, डिनर क्या करते हैं, तो ये आपको इसमें, ये, इसमें, इसमें और इसमें you can self it. Okay, चलिए नेक्स्ट है डिफरेंट फूड ग्रुप्स। इसमें भी डिफरेंट फूड ग्रुप्स हैं। इसमें देखिए ब्रेड एंड सीरियल्स ग्रुप जो है, जो हमारा अनाज का समूह होता है, उसमें देखिए ये क्या है, bread and cereals group include food made from grains such as rice, wheat and corn. चावल, गेहूँ और कॉर्न, ये सब क्या है, ईटीसी, ये क्या है हमारे ग्रेन्स हैं, सीरियल ग्रुप्स में आते हैं, इंक्लूड होते हैं। This food are rich in carbohydrate. अधिक मात्रा में इन फूडों में क्या होता है, कार्बोहाइड्रेट होता है। They give you energy to work and play your body running throughout the day. They also provide fibre. Fibre help us to digest our food. Carbohydrate जो होता है इन सभी अनाजों में अधिक मात्रा में होता है, जिससे हमें एनर्जी मिलती है, और एनर्जी मिलती है तो हम वर्क करते हैं, और ये हमें फाइबर भी देते हैं। और फाइबर हेल्प किसमें करता है, डाइजेस्ट में, पाचन में, भोजन को पचाने में। नेक्स्ट है vegetable and fruits group. The vegetable and fruit groups provide vitamins and minerals that help to prevent disease. Vitamins and mineral, ये सॉरी, विटामिन्स एंड फ्रूट्स जो होते हैं ये हमारे, ये क्या करते हैं, प्रिवेंट करते हैं डिसीज को रोकने में हेल्प करते हैं। They are also a good source of fibre, है ना, सबसे अच्छे ये गुड सोर्स होते हैं किसके, फाइबर के। सम वेजिटेबल्स लाइक पोटैटो है, sweet potato are rich in carbohydrate, बहुत अधिक मात्रा में कार्बोहाइड्रेट मिलता है पोटैटो और स्वीट पोटैटो से। सॉफ्ट ड्राई फ्रूट्स जैसे देखिए आपका है एप्रीकोट, एप्रीकोट बोलते हैं जिसे खुबानी को, रेजिन होती है ये आपकी किशमिश, डेट, खजूर, खजूर, ये सब क्या है, इनमें बहुत अधिक मात्रा में क्या होता है, are also rich in carbohydrate, carbohydrate होता है। नेक्स्ट है milk group. Milk groups provides calcium that helps to build strong bones and teeth. Milk, जिससे भी मिल्क ग्रुप से जो भी चीज़ें बनती हैं वो हमें क्या, उससे क्या मिलता है, हमें कैल्शियम मिलता है, वो मजबूत करती है हमारी हड्डियों को, हमारे दांतों को। They also provide other important, और भी अदर हमारे मुख्य न्यूट्रिएंट्स हमें इससे मिलते हैं, जैसे कि प्रोटीन है, विटामिन्स हैं। अब इसमें देखिए ये एक्टिविटी टू है, इसमें देखिए ब्रेड एंड सीरियल्स ग्रुप है, इसमें आपको ये ड्रॉ करनी है इसमें तीनों में, तो you can self it also. चलिए नेक्स्ट है हमारा मीट और पल्सेस एंड बीन्स।
मीट फूड ग्रुप में क्या होते हैं इंक्लूड? देखिए मीट है, fish and eggs. Plant food like pulses है, beans, nuts and seeds also belong to this group. इस ग्रुप में ये सारी चीज़ें इंक्लूड होती हैं। These food help in building strong, ये किसमें हेल्प करता है? हमारे बॉडी को बिल्ड करने में, बनाने में, मसल्स को बनाने में हेल्प करता है। Food in this group provide protein, ये हमें इस ग्रुप से हमें क्या मिलता है? प्रोटीन्स और आयरन मिलता है। Proteins are body building food होते हैं, जो प्रोटीन्स होते हैं वो बॉडी बिल्डिंग फूड होते हैं। And childrens need more proteins, और चिल्ड्रन को बहुत अधिक प्रोटीन की आवश्यकता होती है। नेक्स्ट है fats and oils. You also need some oil for good health. You get oils from oil seeds like mustard, groundnut and sunflower seeds. Nuts like cashew, almond, walnut and, uh, pistachio are rich in fats and oils. Oils is also extracted from animal sources like animal fats and fish. देखिए हमें फैट्स और ऑयल की भी आवश्यकता होती है। ये हमें कार्बोहाइड्रेट से अधिक मात्रा में एनर्जी प्रोवाइड करते हैं, है ना। ये हमें ऑयल किससे मिलता है? ऑयल सीड से, जैसे कि मस्टर्ड, ग्राउंड नट, सनफ्लावर। हमें नट्स भी, जैसे नट्स कौन कौन से हो गए, जैसे कि कैशू हो गया, आलमंड हो गया, वॉलनट हो गया, पिस्ता हो गया, इन सब अधिक मात्रा में, इनमें सब में अधिक मात्रा में फैट्स मिलता है हमको। इससे हमें ऑयल भी मिलता है। ऑयल हमें मोस्टली एनिमल्स से भी मिलता है और फिश से भी मिलता है। क्लियर? इसमें देखिए, इसमें आप है name two food each from the following groups. इसमें आपको सेल्फ you can write, ये भी आप सेल्फ कर सकते हैं। Bread and cereal group, vegetable group, fruits, milk and meat group. Clear? तो चलिए अब हम नेक्स्ट पे आते हैं, एक्सरसाइज एंड रेस्ट। देखो, देखो जैसा कि सभी जानते हैं, हमारे शरीर के लिए एक्सरसाइज बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी होती है। एक्सरसाइज हमारे शरीर को एक्टिव बनाती है, फिट बनाती है और बहुत सारी इससे हमें लाभ होते हैं। Apart from eating a balanced diet, we also need to exercise regularly to keep fit and healthy. देखिए अगर हम एक पार्ट होता है ये भी बैलेंस डाइट का, एक्सरसाइज। अगर हम एक्सरसाइज डेली करेंगे तो हमारा शरीर क्या रहेगा? फिट एंड हेल्दी रहेगा। तो बेनिफिट ऑफ एक्सरसाइज के देखिए क्या क्या है। फर्स्ट है exercise help in maintaining physical fitness, physical fitness को मेंटेन करती है ये। Exercise strength bones and muscles को मजबूत करती है। It increase the efficiency of the heart जो हार्ट की कार्यक्षमता होती है उसको बढ़, बढ़ाती है, इम्प्रूव करती है ब्लड के सर्कुलेशन को एक्सरसाइज। एंड फोर्थ है exercise makes us take deep and quick breaths and strength our lungs. अगर हम गहरी गहरी सांस लेते हैं तो ये हमारे लंग्स को भी मजबूत बनाती है। क्या? Exercise. You should exercise and play in the open where there in fresh air. हमें खुले वातावरण में एक्सरसाइज करनी चाहिए जिससे कि हम फ्रेश एयर को ले सकें। चलिए नेक्स्ट है आपका, देखिए इसमें फिफ्थ है it also help our nervous system by supplying more oxygen to the brain. अगर हम एक्सरसाइज करेंगे तो जो हमारा नर्वस सिस्टम है वो सब नर्वस सिस्टम में सप्लाई होगी ब्रेन में, क्या? ऑक्सीजन बहुत अधिक मात्रा में। सिक्स है आफ्टर एक्सरसाइज we sweat. जब हम एक्सरसाइज करते हैं तो उसके बाद हमें पसीना आता है, तो पसीना आता है तो ये अच्छी बात होती है। पसीने से क्या होता है, जो हमारा वेस्टेज होता है शरीर का वो पसीने के द्वारा बाहर निकलता है। तो it helps to get rid to rid of waste from our body. तो हमारे बॉडी से वेस्ट निकालने में ये हेल्प करती है। You get good sleep after exercise, और एक्सरसाइज के बाद हमें अच्छी नींद भी आती है। Benefits of rest. We also need to rest our body. Our body gets a change to repair worn out muscles and make them strong when we rest. Sleeping for about 6 to 8 hours is very important. It also helps to keep us alert and fresh. देखिए, जब हम आराम करते हैं तो हमारे शरीर को मतलब ख़राब हो चुकी जो मांसपेशियाँ होती हैं उसकी मरम्मत हो जाती है जब हम आराम करते हैं, क्योंकि हमें नींद आती है एक्सरसाइज से। एक्सरसाइज से हमें रेस्ट मिलता है, हमारे हमारे शरीर को रेस्ट की ज़रूरत भी होती है। तो स्ट्रॉन्ग when we rest, तो उसका हमें मौका मिल जाता है, यानी मसल्स हमारी बिल्कुल सही हो जाती हैं। स्लीपिंग फॉर अबाउट, हमें कम से कम छः से आठ घंटे की नींद लेनी ही चाहिए। क्या करता है, इससे हम सतर्क और ताज़ा अपने आप को महसूस करते हैं। करेक्ट पोस्चर, पोस्चर देखिए हम लोग जब बैठते हैं तो बिल्कुल झुक कर बैठते हैं, तो हमें बिल्कुल स्ट्रेट बैठना चाहिए जिससे हमारी कमर में, पैरों में दर्द ना हो और हमारा माइंड भी फ्रेश रहे। Posture refers to the way we hold our body while we sit, stand, walk और read. It is important to maintain correct posture. We should keep our back straight while we are standing और सिटिंग। जब हम खड़े हो रहे हों और बैठे हों तो हमें बिल्कुल स्ट्रेट रहना चाहिए, क्योंकि इससे हमारा जो शरीर है वो बिल्कुल फिट रहता है।
नेक्स्ट है regular medical checkup. Regular medical checkup पे जाना चाहिए। देखिए visit your doctor regularly and get your height and weight checked. You must also visit a dentist regularly. Dentist के पास रेगुलर जाना चाहिए। गेट your teeth checked, जिससे टीथ चेक हो सकें। The dentist will help you to take care of your teeth. अब इसमें देखिए ट्रू और फॉल्स हैं, ये भी आपको सेल्फ ही करनी है। डिसीज़ हैं, अब डिसीज़ पर आते हैं। डिसीज़ देखिए two types of disease, how many types of disease? Two types. एक तो होती है नॉन कम्युनिकेबल और सेकंड है कम्युनिकेबल। तो नॉन कम्युनिकेबल कैसी होती है? Disease is do not spread from one person to another are known as non communicable. यानी कि वो डिसीज जो एक पर्सन एक वो डिसीज़ जो एक पर्सन से दूसरे पर्सन पर नहीं फैलती उसे बोलते हैं नॉन कम्युनिकेबल डिसीज़। नेक्स्ट है डिसीज़ के बारे में, उसी के बारे में हम पढ़ेंगे। देखिए ये कई तरीके की होती हैं, इससे ये कई तरीके, इसके रीज़न क्या क्या होता है कि जैसे कि नॉन कम्युनिकेबल डिसीज़ है तो लैक ऑफ हेल्दी फूड कैसे हो जाती है ये, मतलब तो हेल्दी फूड की कमी की वजह से हमारे शरीर में विटामिन्स जो मात्रा चाहिए हमें वो नहीं मिल रही है, मिनरल्स की नहीं मिल रही है, तो द फूड कॉज डिसीज़। इसीलिए हमें lack of of healthy food, यानी कि हेल्दी फूड में हमारी साथ न्यूट्रिएंट्स जुड़े हुए होते हैं। न्यूट्रिएंट्स में like vitamins and minerals in the food cause disease, they are called deficiency disease. ऐसे इसी वजह से ये डेफिशिएंसी हो जाती है, यानी कि जिस न्यूट्रिएंट्स की हमारे शरीर में कमी होती है उसी से रिलेटिव हमको डेफिशिएंसी डिसीज़ हो जाती है। Deficiency disease can be prevented और cure by a proper diet. इसीलिए हमें जितनी आवश्यकता होती है उतनी हमें विटामिन्स, मिनरल्स, प्रोटीन ये सब समान मात्रा में लेने चाहिए। The following table show the effect. देखिए इस फॉलोइंग टेबल है जो नीचे दे रखी है आपको, इसमें देखिए मैरेस्मस है, इसमें मैरेस्मस रोग दे रखा है, ये देखो ये वाला क्वांसरकर है, एनीमिया भी है, फिर गोइटर रोग दिया है इसमें। अब इसमें देखिए कॉज्ड बाय डेफिशिएंसी है, इसमें देखिए मैरेस्मस होता है कार्बोहाइड्रेट की कमी से, क्वांसरकर होता है प्रोटीन से, एनीमिया आयरन से, गोइटर होता है आयोडीन की कमी से ना, ये सारी चीज़ें देखिए। और जो हमारे बोन्स और टीथ होते हैं डेवलप इन प्रॉपर तरीके से, तो हमारे कैल्शियम और फास्फोरस की कमी से होते हैं। अब देखिए इसमें सिम्टम्स देखिए, इसमें इसमें child becomes so thin that loose fold of skin can be seen all over the body, पूरे बॉडी पर इफेक्ट डालता है ये। रिब्स ऑफ द पसलियाँ जो होती हैं ऑल्सो विजिबल होती जाती, पसलियाँ दिखाई देने लगती हैं। देखिए इसमें शो ऑफ भी हो रहा है, आप देख सकते हैं इसमें। तो ये इसमें हमें क्या करना चाहिए, rice, wheat, potato, maize, honey, ये खाना चाहिए रिच मात्रा में। अब देखिए कौन कर, इसमें क्या होता है, एब्डोमेन जो होता है ना, एब्डोमेन की चारों तरफ ये इधर देखिए ये दे रखा है, ये इसमें स्वेलिंग आ जाती है, बेली पर स्वेलिंग आ जाती है। लेग्स क्या होती हैं, थिन हो जाती हैं, पतली पतली टांगे हो जाती हैं इसमें। इसमें क्या करना चाहिए, एग, फिश, मीट ये खानी चाहिए। इसमें दे रखा है देखिए, इसमें देखिए वीकनेस हो जाती है, पेल स्किन हो जाती है। इसमें क्या खाना चाहिए, एग, पल्सेस, स्पिनच, ग्रीन, ये सारी चीज़ें, ग्रीन वेजिटेबल्स। इसमें देखिए थायराइड में क्या होता है, वो सॉरी ये गोइटर में क्या होता है, देखिए गले, गले पे सूजन टाइप की आ जाती है देखिए बाहर की तरफ। और इसमें क्या खाना चाहिए हमें, सी फूड, ये सब लेना चाहिए। इसमें देखो टीथ पे खार हो जाते हैं, खून निकलता है, इसके लिए हमें देखिए ग्रीन लीफी वेजिटेबल्स ये खानी चाहिए। क्लियर, ये आप समझ ही गए होंगे। चलिए नेक्स्ट फिर चलते हैं हम, फिर से आया है ये, और कौन से रोग हैं ये, देखिए नाइट ब्लाइंडनेस, आँखों का रोग होता है, ये आँखों का रोग है, बेरी बेरी है, स्कर्वी है, रिकेट्स है, तो ये विटामिन्स की कमी से होते हैं। देखिए night blindness vitamin A, vitamin B, ये scurvy vitamin C, vitamin D. इसमें देखिए इसमें दिखाई नहीं देता है, इसमें स्किन क्या हो जाती है, ड्राई हो जाती है, स्केली हो जाती है, वीकनेस का इफेक्ट पड़ता है किस पे, नर्वस सिस्टम पे, मसल्स पे। इसमें देखिए स्कर्वी में स्वेलिंग एंड ब्लीडिंग होती है, गम्स में मसूड़ों से खून निकलने लगता है। रिकेट्स में बैंड हो जाती है लेग्स, यानी कि सीधे खड़े नहीं हो पाते हैं, बेंडिंग ऑफ the spine. अब देखो इसमें क्या क्या खाना चाहिए, कैरेट खानी चाहिए, बटर, मिल्क, स्पिनच। देखिए आप ये you can read it self, तो आपको पूरा ये याद करना है, आ गया होगा आपकी समझ में। चलिए अब हम नेक्स्ट पर आते हैं, अनहेल्दी लाइफस्टाइल, ये वाले इस पर आते हैं अब हम, unhealthy lifestyle. Many non-communicable disease like heart disease, abnormal blood pressure, lungs disease, cancer, diabetes, ये सब क्या है, नॉन कम्युनिकेबल डिसीजेस हैं। Because of unhealthy habits like smoking, और ये सब किसकी वजह से होती हैं, जैसे स्मोकिंग है, पर्सन स्मोकिंग वाला पर्सन है, ड्रिंकिंग अल्कोहल करता है, अनहेल्दी डाइट लेता है, फिजिकल इनएक्टिविटीज़ हैं उसके अंदर, तो एनवायरमेंटल पॉल्यूशन और प्रदूषित वातावरण में है, तो ये सारी डिसीज़ें संभव हैं। यानी कि कौन कौन सी, ब्लड प्रेशर से रिलेटिव है, हार्ट डिसीज़, डायबिटीज़, कैंसर, ये सारी प्रॉब्लम्स हो सकती हैं, ये सारी डिसीज़ हो सकती हैं। Over eating and frequent eating of fatty और oily food can lead to Accumulation of extra fat in the body. देखिए ज़्यादा खाना है ना, तो ये क्या होता है, ये एक तरीके से संचय हो जाता है हमारी बॉडी के अंदर और वो फैट में हो जाता है, और फैट हो जाता है तो यानी कहने का मतलब ये ओवरवेट की कंडीशन हो जाती है। इन मैनी केसेस इसमें क्या होता है, in weight so high that it cause health problem और हेल्थ से रिलेटेड प्रॉब्लम होने लगती हैं। तो this condition is known as obesity बोलते हैं, जिसे मोटापा। पीपल who are obese यानी कि जो मोटा होता है may suffer from heart problem. जो मोटा होता है व्यक्ति वो हार्ट प्रॉब्लम सफ़र करता है, ब्रीथिंग उसे सांस लेने में प्रॉब्लम होती है, डायबिटीज़ का पेशेंट होता है वो इस टाइप के डिसीज़ से उसे गुजरना पड़ता है। इसमें देखिए एक एक्टिविटी भी है, आप खुद रीड करेंगे। विटामिन डेफिशिएंसी एंड यानी कि आपको ये जो मैंने आपको बताया था यही आपको याद करना है, ये एक्टिविटी यही कह रही है। तो चलिए नेक्स्ट है हमारा एलर्जी। एलर्जी देखिए, एलर्जी कई लोगों को किस तरीके से हो जाती है सांस लेने में, जैसे धूल से एलर्जी हो गई, खाने से हो गई, छींकने से हो गई, ये सब क्या है, एलर्जी तो है। Some people react negativity to certain things they eat, breathe और टच, टच करने से, ईट से, सांस लेने से। तो for example some people sneeze a lot when expose to dust, है ना, this condition is known as allergy, इसको एलर्जी बोलते हैं। People may be allergic to different condition of temperature, food, chemical medicine and insect sting. कीड़े के काटने से भी होती हैं, केमिकल मेडिसिन किसी किसी को दवाइयों से होती हैं और किसी को विभिन्न प्रकार के तापमानों से होती हैं। ये सब एलर्जी हो सकती हैं आदमी मतलब पर्सन को। एल एलर्जी कंडीशंस में कॉज नीजिंग, रनी नोज, बहना, नाक का बहना, छींक, रैशेज हो जाते हैं स्किन पर, ईचिंग हो जाती है, खुजली हो जाती है, वोमिटिंग हो जाती है, डायरिया हो जाता है। ये सब क्या है, एलर्जी के ही लक्षण हैं। नेक्स्ट है fourth, birth related disease and disorder. Sometimes देखिए सर, सब कभी-कभी ये वाली डिसीज़ जो है माँ के पेट से ही यानी माँ के गर्भ से ही स्टार्ट हो जाती हैं। Sometimes certain disease develop है ना, still is child is still in the womb of the mother. For example देखिए, many children are born with a defective heart. कभी-कभी जिन बच्चों का जन्म होता है तो उनके हार्ट में डिफेक्ट हो जाता है कि कहीं किसी किसी में छेद होना, ये प्रॉब्लम होती है। तो some are born with club foot और क्लेफ्ट लिप्स, तो किसी किसी को जन्म से ही ये सारी प्रॉब्लम होती हैं।
कम्युनिकेबल डिसीज़ देखिए अब कम्युनिकेबल डिसीज़ क्या होती है? Disease which can spread from one person to another as known as communicable disease. जो एक पर्सन से दूसरे पर्सन पर जाती है वो डिसीज़ कम्युनिकेबल डिसीज़ होती है। इसमें देखिए बहुत सारी डिसीज़ हैं जो कि किसके द्वारा जाती हैं? In the air, in the water, in the soil, in water, in water, in soil, in food and also inside the bodies of animals. We can not see them with our bare eye. इनको हम नग्न आंखों से नहीं देख सकते। ये तो छोटे-छोटे ये कीटाणु होते हैं, इसके जर्म्स होते हैं। They can be seen only through a microscope. Only सूक्ष्मदर्शी से ही देखा जा सकता है, माइक्रो, माइक्रोस्कोप से। They are called microbes. Some of these microbes cause communicable disease. Microbes जो होते हैं वो कम्युनिकेबल डिसीज का, कम्युनिकेबल डिसीज का कॉज होते हैं, कारण होते हैं। These disease cause microbes are called germs. इनको बोलते हैं germs. The main types of germs are bacteria. ये कौन कौन से जर्म्स होते हैं? बैक्टीरिया होते हैं, प्रोटोजोआ होते हैं, फंगी होते हैं, वायरस होते हैं। तो इसमें देखिए बैक्टीरिया से रिलेटिव कौन सी डिसीज़ होती है? Can cause disease like typhoid होती है, ट्यूबरकुलोसिस होती है, मेनिंजाइटिस होती है। प्रोटोजोआ से होती है मलेरिया एंड डिसेंट्री। फंगी से होती है can cause skin disease, can cause disease like ringworm disease and nail infection, है ना। अब देखिए इसमें देखिए वायरस से कैसे होती है? Can cause disease, common cold हो जाता है, इन्फ्लुएंजा हो जाती है, बर्ड फ्लू हो जाता है, स्वाइन फ्लू, पोलियो, ये सब क्या है? ये डिसीज ही तो हैं। किससे किससे होती हैं ये? कम्युनिकेबल, इन्हें बोलते हैं कम्युनिकेबल डिसीज है। ये जर्म्स होते हैं छोटे-छोटे, है ना। ये एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति पर पहुंचते हैं आसानी से। Clear? When a large number of people living in an area become ill with the same disease at the same time, एक ही समय में दूसरे व्यक्ति पर आसानी से ये पहुंच सकती है। It is called an epidemic. यानी कि जब हम एक लार्ज नंबर ऑफ पीपल, बहुत सारे व्यक्तियों को एक ही क्षेत्र में हो रही है, तो ये दूसरे व्यक्तियों पर आसानी से ये पहुंच सकती है, महामारी का रूप ले लेती है, यानी कि एपिडेमिक डिसीज़ हो जाती है फिर ये। सम डिसीज़ विच, जैसे कि आजकल हमारे यहाँ कोरोना चल रहा है, इसे बोलेंगे हम कम्युनिकेबल डिसीज़ में आएगा ये। Some disease which cause an epidemic are jaundice है, कोलरा है, टाइफाइड है, मलेरिया है, ये सब क्या है? प्लेग, ये सब क्या है? कम्युनिकेबल डिसीज़ है। जब एक क्षेत्र में बड़ी संख्या में लोग एक ही समय में एक ही बीमारी से बीमार हो जाते हैं तो इस रोग की को क्या कहा जाता है? महामारी कहा जाता है। जैसे आजकल महामारी कौन सी फैली हुई है आप सब जानते ही हैं, कोरोना। ठीक है, चलिए नेक्स्ट है Spread of disease, spread of disease. Disease are spread through, spread कैसे फैलती है? सॉरी, स्प्रेड नहीं, डिसीज किससे फैलती है? Air, water, food and some insect से। तो फर्स्ट है disease that spread through air. कुछ डिस-, कुछ डिसीज जो होती हैं वो एयर से फैलती हैं। इसमें देखिए क्या, क्या आ गया, common cold, measles, influenza, tuberculosis, diphtheria spread through air. ये क्या है? एयर से फैलती हैं ये सारी डिसीज। सेकंड है आपका disease that spread, sorry, these germs are released into the air when a patient is sneezing or cough. When healthy person breathe in these germs, they get infected. तो जब ये कैसे फैलती है डिसीज, जैसे सींज और कफ वाला व्यक्ति है वो दूसरे हेल्दी पर्सन के पास बैठ गया तो उस, उसको वही वाली जुकाम हो जाएगा, जो कि आप सबने मोस्टली नोटिस भी किया होगा। सेकंड है आपका disease that spread through water. Disease like cholera, typhoid, jaundice and diarrhoea are spread by contaminated water, यानी कि दूषित वाटर से फैलती हैं सारी। हैजा है, टाइफाइड है, जॉन्डिस, पीलिया है, डायरिया, ये सब किससे फैलती है? दूषित पानी को पीने से फैलती हैं। Disease that spread through food, भोजन से भी फैलती हैं। ये देखिए, इसमें देखिए मैनी डिफरेंट वेज, बहुत तरीके से, किस तरीके से फैलती हैं। जो मक्खियाँ होती हैं वो फूड पर, मक्खियाँ गंदगी में भी बैठती हैं तो वो अच्छे फूड पर बैठी हैं, अगर वो खुला हुआ हो गया, जैसे कि आजकल हम बाज़ारों मार्केट्स में भी देखते हैं, कई बार देख भी चुके हैं, मिठाइयों पर बैठ जाती हैं और उसी मिठाई को जब हम ले लेते हैं और हम खाते हैं तो हमें उससे ही डिसीज़ हो जाती है। तो इसको एक तरीके से कहते हैं स्प्रेड थ्रू फूड। तो germs grow on garbage and dirt, fly sit, उस पर बैठती हैं fly sit on these and carry the germs that stick to their legs. <coughs> फिर उसको काट लिया हमने, उस, मतलब मक्खी बैठी, जर्म्स बैठे, फिर वो हमारे शरीर पर आए, है ना। तो when these fly sit on uncovered food the germs are left on the food and contaminated it, तो वो दूषित ही हो जाएगा भोजन। तो भोजन पे बैठेंगे तो भोजन क्या हो जाएगा, दूषित हो जाएगा, क्योंकि वो हम अपने जो जर्म्स हैं उस पर छोड़ देंगे या उस पर चिपक जाती हैं। तो क्या होता है, वो उसकी लेग्स से चिपक जाती हैं जर्म्स। कैसे, जैसे गार्बेज पर बैठे, गार्बेज पे बैठे या डर्ट गंदगी में बैठे, तो जो जर्म्स होते हैं, जो वो जर्म्स होते हैं उनके पैरों पर चिपक जाते हैं मक्खी मच्छर, और फिर वो हमारे शरीर पर बैठती हैं, फूड पर बैठते हैं, तो वो फूड पर वो उन्हीं को छोड़ देते हैं, छोड़ते हैं तो उन्हीं फूडों को हम खाते हैं, हम क्या हो जाते हैं, उससे डिसीज हो जाती है हमें। Clear? There are germs in the dust and soil. When this dust and soil is blown away by wind and settled on food, the food gets contaminated. ऐसे दूषित हो जाता है ये। And people suffering from intestinal disease do not wash their hands properly. जैसे आंतों से संबंधित जो रोग होते हैं वो कैसे होते हैं, देखिए हैंड प्रॉपरली नहीं धोना आफ्टर गोइंग टू टॉयलेट के बाद। The germs are like likely to stay on their hands and under the nails. और फिर क्या वो जर्म्स उसी के अंदर रहे, हैंड्स के अंदर और नेल्स के अंदर हुए। फिर हमने क्या करा, when they touch food, food को टच किया तो the germs in their hand get transferred and contaminated the food. और वो जो जर्म्स हैं उसमें ट्रांसफ़र हो गए फूड में और फूड क्या हो गया, दूषित हो गया। आया समझ में? नेक्स्ट है anybody eating contaminated food is likely to fall it. और फिर बीमार हो जाते हैं उसी दूषित भोजन को करके। Disease that spread through insect. अब इंसेक्ट से कैसे फैलती है देखिए, डिसीज लाइक मलेरिया है, प्लेग है, डेंगू है, are spread by blood sucking. क्या करते हैं ये, ब्लड कुछ खून को चूसते हैं। इंसेक्ट लाइक जैसे मॉस्किटो है, फ्ली है। मलेरिया क्या करता है, मल, मले, सॉरी मलेरिया कैसे होता है, cause by the bite is the female Anopheles मच्छर। एनफ्लीज नाम के मच्छर से के काटने से मलेरिया होता है। तो when a mosquito bites a malaria patient, malaria patient का क्या है, जैसे the malaria germs enter the mosquito's body. Mosquito की जो बॉडी में जर्म्स वो है वो तो वो किसमें पहुँच गया, मलेरिया के पेशेंट में पहुँच गया। द मल, तो when this mosquito bite a healthy person, sorry देखिए मैं समझाऊं फिर से आपको, मलेरिया कैसे फैला। मलेरिया मच्छर के काटने से, और वो कौन सा मच्छर है, एनोफिलीज मच्छर। एनोफिलीज मच्छर जब हेल्दी पर्सन को काटता है तो उसके शरीर में जर्म्स आ जाते हैं मलेरिया के, और वो मलेरिया कर देते हैं उस हेल्दी पर्सन को। क्लियर? तो इस तरीके से मलेरिया होता है। The malaria germs enter the person body and cause malaria. Clear? Next है disease cause through direct contact. Direct contact से भी हो जाता है। देखिए स्किन डिसीज होती है ना, are caused by direct contact से हो जाती है, थ्रो द क्लॉथिंग, उनके कपड़ों को यूज़ करो तो हो जाती है। तो यानी स्किन डिसीज कैसे होती है, caused by direct contact. Clear? अब देखिए नेम द फॉलोइंग है ये, ये भी आपको यू कैन सेल्फ इट। चलिए नेक्स्ट है हमारा prevention of communicable disease by maintaining hygiene. Hygiene include a set of practice, ये एक सेट होता है which help in keeping good healthy, जो मदद करता है अच्छे स्वास्थ्य में और प्रिवेंटिंग डिसीज को रोकने में। ये हाइजीन, हाइजीन यानी कि हम अपने आप को कितना साफ रख सकते हैं।
इसमें देखिए कुछ रूल्स हैं जो हमें फॉलो करने ही करने चाहिए। फर्स्ट है देखिए, wash your hands before eating to remove the dirt and germs on your hand. यानी हमें खाना खाने से पहले, खाना खाने के बाद हमें अच्छे से साफ़ करनी चाहिए अपने हाथों को, जिससे जर्म्स ना रहें। जो ऑलरेडी आप जानते ही हैं, पर हम फॉलो बहुत ही कम करते हैं क्योंकि हमें भूख ही इतनी तेज़ लग रही होती है। तो क्या करते हैं हम, जल्दी जल्दी लाओ मम्मी, जल्दी जल्दी लाओ, फटाफट फटाफट खाया, जल्दी जल्दी हाथ धोए खाया, तो फिर क्या हो जाती है, फूड क्या हो जाता है, कॉन्टामिनेट यानी दूषित हो जाता है। इसीलिए हमें अच्छे से हाथ साफ करने चाहिए खाना खाने के बाद भी और पहले भी। सेकंड है always keep the food covered, हमेशा फूड को ढक कर रखना चाहिए। Do not eat spoil food, कभी ख़राब भोजन नहीं करना चाहिए। It can make you sick, बीमार हो जाते हैं इसीलिए। ड्रिंक बॉयल्ड और पाश्चराइज, मतलब जो मिल्क होता है उसको बॉयल करके पीना चाहिए, पाश्चराइज पीना चाहिए। फोर्थ है आपका wash fruits and vegetable, fruit और वेजिटेबल्स को धोकर खाना चाहिए जिससे कि उससे डर्ट हट जाए। केमिकल एंड पेस्टिसाइड्स, ये सब क्या है, केमिकल ही तो छिड़कते हैं हम, तो जब ग्रोथ करनी होती है हमें फ्रूट और वेजिटेबल की तो केमिकल छिड़कते हैं। पेस्टिसाइड्स यानी कीटाणुनाशक दवाइयों को हम छिड़कते हैं, तो उनको हटाने के लिए हमें क्या करना है, अच्छे से वॉश करना चाहिए जब ये हमें खाना चाहिए। नेक्स्ट है doors and windows of houses should have wire mesh to keep away flies. हमें डोर और विंडो से अच्छे से वायरों को बांध देना चाहिए जिससे कि जो फ्लाई होती हैं, मक्खियाँ होती हैं, मॉस्किटो होते हैं, वो अंदर ना आ पाएँ। ओपन गटर नहीं रखने चाहिए। क्या होती है ओपन गटर में ये मॉस्किटो मच्छर की संख्या अधिक बढ़ती है और कवर्ड करके रखेंगे तो इनकी मात्रा, यानी कि इनका जो वो है पूरा ब्रीड है, ब्रीडिंग है, यानी कि बढ़ने की क्षमता है वो कम हो जाएगी। तो मस्ट बी कवर्ड और स्प्रेड करके रखना चाहिए with oil to prevent their breeding. Third next है everyone should cover their mouth and nose with a handkerchief while coughing और sneezing to prevent germs from spreading through air. अगर हमको जुकाम है, खांसी है, तो हमें क्या करना चाहिए, हैंडकरचीफ यानी रुमाल को अपने मुंह पर रखना चाहिए जिससे कि जो उससे फैलने वाले जर्म्स हैं वो दूसरे व्यक्ति तक ना जाएं। इसलिए हमें हैंडकरचीफ का यूज़ करना चाहिए। Do not use any article used by the patient. और जो मतलब जो अनहेल्दी पेशेंट है, स्वस्थ नहीं है वो, तो उसका यूज़ करी हुई चीज़ों को हमें यूज़ नहीं करना चाहिए, उसके लिए अलग से व्यवस्था करनी चाहिए। All articles used by the patient should be keep separately and washed thoroughly with disinfectants, यानी कीटाणुनाशक चीज़ों से उसको धोना चाहिए फिर आर्टिकल्स को। नेक्स्ट है always drink pure clean water, हमें साफ़ सुथरा पानी पीना चाहिए। नेक्स्ट है use clean cloth and bedding. Use bedding से मतलब, बेडिंग से मतलब है क्लॉथ जो होते हैं ना कपड़े, और जो बेडशीट होती है वो हमको उपयोग साफ़ करनी चाहिए। यूज़ अ मॉस्किटो नेट और रिपेलेंट वाइल स्लीपिंग, यानी कि हमें जब सो रहे हैं हम तो मॉस्किटो नेट लगाते हैं ना, मच्छरदानी जिसे बोलते हैं, तो वो लगानी चाहिए जिससे कि मच्छर एंटर ना कर पाए। नेक्स्ट है कीप द हाउस क्लीन, घर को साफ़ सुथरा रखना चाहिए। Take care to see see that the kitchen, kitchen की टेक केयर करनी चाहिए, टॉयलेट और बाथरूम को साफ़ सुथरा रखनी चाहिए टाइम टू टाइम, है ना। If a person is suffering from a communicable disease keep him away from other people, और जो सफ़र कर रहा है कम्युनिकेबल डिसीज़ से उससे हमें दूरी बनाकर रखनी चाहिए। अब देखिए इसमें वैक्सीनेशन है, देखिए इसमें दे रखा है, पिक्चर भी दे रखी है इसमें ओरल ड्रॉप्स से रिलेटिव। देखिए बच्चे को ये ड्रॉप पिलाई जा रही है, ये क्या है, कम्युनिकेबल डिसीज़ को रोकने की ड्रॉप है, यानी वैक्सीनेशन बोलते हैं जिसे। That is an effective way to of preventing communicable disease, इसको रोकने का एक उपाय है, एक इफेक्टिव वे है। Vaccine are made of small quantities very weak germs of a particular disease. They are given only injected into the child body. जब देखिए ये ये जो पर्सन है या चाइल्ड है, अगर ये कम्युनिकेबल डिसीज़ से हो रहा है तो ये कहने का मतलब इसे वैक्सीन वैक्सीन नहीं लगी है। इसीलिए देखिए ये पोलियो है, इन सब की वैक्सीन लगी है। इससे क्या होता है, हमारे अंदर जो शरीर में अगर ये वैक्सीन लगी हुई है तो ये एक माइंड में जाके मेमोरी में फिट हो जाता है कि, और जब इससे रिलेटिव कोई जर्म्स हमारी बॉडी में एंटर करने की कोशिश करता है तो वो हमारे जो माइंड होता है वो एकदम से हमें क्या कर देता है, एक्टिव कर देता है और उस जर्म्स को एंटर नहीं करने देता है। यानी कि हमारे अंदर शरीर में उस डिसीज़ से लड़ने की क्षमता तुरंत आ जाती है और हमें वो प्रॉब्लम क्रिएट नहीं होती। क्लियर।
तो when they enter the body the body produce substance capable to fighting fighting the germs of that disease disease से लड़ने की क्षमता आ जाती है। This create immunity against a particular disease. Some common vaccination vaccines दे रखे हैं, देखिए। इसमें है फ़र्स्ट है polio vaccine to prevent polio polio को रोकने के लिए है। नेक्स्ट है इसमें डीपीटी वैक्सीन दे रखी है इसमें। इसमें देखिए डिप्थीरिया और टिटनेस है ना, इनको रोकने के लिए है। एमएमआर वैक्सीन है मीसल्स मम्स एंड रुबेलिया को रोकने के लिए। तो बच्चों ये स्टूडेंट्स ये मैंने आपका चैप्टर पूरा कंप्लीट करा दिया है। अब इसकी हम जो एक्सरसाइज है वो नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। Thank you.